नमस्कार आप देख रहें बीटी ऑनलाइन और मैं सिध्धात प्रकाश हाजिर हूं लेकर क्राइम सिरीज में एक और संसनी हेज कहानी आज बात करेंगे अतीक एहमत की पतनी शाइस्ता परवीन की कैसे एक पुलिस वाले की बेटी समहालने लगी माफिया का गैंग और बन गई मोस्ट वॉंटेड शाइस्ता असल में पश्टो का शब्द है जिसका मतलब होता है सुन्दर्ता अब इसे किसमत कहिए या जिन्दगी या परिस्थितियां माफिया अतीक एहमत की पतनी शाइस्ता परवीन अपने नाम से उलट एक अलग ही शक्सियत में तब्दील हो गई एक पुलिस वाले की बेटी आज यूपी पुलिस की मोस्ट वॉंटेड लिस्ट में है जिस पर पचास हजार रुपे का ही नाम है अतीक की मौत के बाद उसका परिवार बिखर चुका है और शाइस्ता फिलहाल पुलिस की पहुँच से बहुत दूर है शाइस्ता परवीन में ये बदलाव रातो रात ही नहीं आ गया जिन्दगी के पचास बरस पूरे कर चुकी शाइस्ता ही पती अतीक एहमद और देवर खालिद अजीम उर्फ अश्रफ के जेल जाने के बाद सारे मामलों की डिलिंग करती थी प्रियागराज के ही एक कॉलेज से पढ़ाई पूरी करने वाली शाइस्ता की शादी साल 1996 में अतीक एहमद के संग हुई थी शुरू में खुद को घर की चार दिवारी के भीतर तक ही सीमित रखने वाली शाइस्ता परिवार के आपराधिक माहौल से कब तक अचूती रहती शादी के समय तक अतीक विधायक चुना जा चुका था और खुद को जुर्म की दुनिया के बाद राजनीती में स्थापित कर चुका था अतीक और शाइस्ता के पाँच बेटे हैं जिनमें से तीसरे नमबर के लड़के असद को पुलिस और हैस्टी एफ ने जहासी में एनकाउंटर में मार गिराया था इसके दो दिन बाद ही प्रियाग राज के कॉल्विन हॉस्पिटल के बाहर पुलिस कस्टेडी में अतीक और अश्रफ की ताबर तोड़ गोलियां मार कर हत्या कर दी गई अभी दो बड़े बेटे उमर और अली जेल में हैं जबकि दो छोटे बेटे अभी नाबालिक हैं अब रिटायर हो चुके पुलिस कॉंस्टेबल मुहम्मद हारुन की बेटी शायस्ता परवीन प्रियाग राज के दामूपूर गाउं में परिवार के साथ रहा करती थी प्रियाग राज के एक रिटायर्ड स्कूल टीचर ने यहां तक बताया कि शायस्ता हमेशा स्कूल में पेरेंट्स टीचर मीटिंग में आती थी और वो बहुत ही पोलाइट थी तो फिर ऐसे में सबसे बड़ा सवाल उटता है कि 24 फरवरी को प्रियाग राज में दिन दहाडे हुई उमेश पाल की हत्या के बाद शायस्ता कैसे आपराधिक गतिविधियों की सुर्खियों में आ गई पुलिस के मताबिक शायस्ता ने गुजरात की साबर मती जेल में बंद अपने पती अतीक से मुलाकात की थी जहां दोनों के बीच उमेश पाल की हत्या को लेकर बाद चीत हुई बताया जाता है कि अतीक ने शायस्ता से एक फोन और सिम कार्ड जेल के अंदर मांगा था साथ ही उसने उस पुलिस वाले का नाम भी बताया था जो जेल में उसे ये सब पहुँचाएगा बाद में फोन के जरिये इस पूरे हत्याकांड की साजिश रची जीशान नाम के प्रॉपटी डीलर ने आरोप लगाया कि अतीक एहमत की तरफ से शायस्ता ही रंगदारी और वसूली का काम करती थी उसने शायस्ता पर फोन के जरिये कई बार रंगदारी के लिए धमकी का आरोप लगाया है यूपी पुलिस के अनुसार शाइस्ता के खिलाफ चार मामले दर्ज हैं जिन में से एक हत्या और बाकी तीन धोखा धड़ी के हैं ये सभी मामले स्पेशल सीम की अदालत में अंडर ट्रायल हैं अतीक और अश्रफ के जेल में होने के बाद शाइस्ता ने दो साल पहले राजनीती में एंट्री लेने की कोशिश की अतीक की पत्नी ने सितंबर 2021 में असदुद्दीन ओएसी की पार्टी AIMIM जोईन की इसके बाद इसी साल जनवरी 2023 में शाइस्ता ने मायावती की पार्टी बस्पा का दामन थामा जहां से उन्हें प्रियाग राज शहर की मेयर पोष्ट की उम्मीद थी हलाकि उमेश पाल हत्याकांड के बाद बस्पा ने शाइस्ता से दूरी बना ली और बाद में मेयर पद के पत्याशी पद से उनका नाम भी काड़ दिया गया NBT Online पर फिलहाल के लिए इतना ही मुझे दीजे अजासत नमस्कार